मगरमच्छ के जबड़े इतने मजबूत होते हैं कि एक बार कोई उसके जबड़े में फंस जाए तो मगरमच्छ उसे निगले बिना नहीं छोड़ता। लेकिन आपको यह जानकर हैरानी होगी कि इस दुनिया में एक ऐसा पक्षी है जो मगरमच्छ के मुंह के अंदर तक चला जाता है, इसके बावजूद भी मगरमच्छ इसे नहीं खाता। इस पक्षी का नाम है Egyptian plover bird. आप सभी सोच रहे होंगे कि मगरमच्छ इस पक्षी को क्यों नहीं खाता, तो मैं आपको बताती हूँ। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि Egyptian plover bird मगरमच्छ के दांतों में फंसे मांस के टुकड़ों को खाता है, जिससे दोनों का फायदा होता है। मगरमच्छ के दांत साफ हो जाते हैं और इस बर्ड को पेट भरने के लिए भोजन मिल जाता है। तो आपको ये इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, कमेंट करके ज़रूर बताना।